नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि का मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से असर करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको डालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावशाली होने वाला है, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशियों का मार्च 2022 का राशिफल क्या होगा इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि का मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले हम सूर्य के बारे में जान जानकारी लेंगे। सूर्य जो कि आपके राशि का दशमेश भी है, जो कि आपके दशम भाव, आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 15 तारीख के बाद ये आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा, करेगा। तो आपने देखा होगा कि घर के जो लोग हैं, पिछले करीबन 10-15 दिनों में आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी-मोटी बातों को लेकर तकरार हो रही थी। हालाँकि ये जो तकरार थी वो ज़्यादा, ज़्यादा बड़ी नहीं थी या फिर उसके कारण घर पर या फिर घर के माहौल पर किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ रहा था। लेकिन आपका जो नेचर है, अगर आपके ऊपर कोई ओवर पावर होता है या फिर हावी होता है तो वो आपको सहन नहीं होता। उसी का अनुभव आपने पिछले करीबन 10-15 दिनों में लिया होगा। लेकिन 15 तारीख के बाद जैसे ही ये जो रवि है, ये रवि आपके पंचम भाव में भ्रमण करता है तो इसमें पूरी तरह से आप बदलाव देखोगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ, संदर्भ में या फिर उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आपके लिए हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे प्रॉफिट्स वगैरह भी होने के काफ़ी चांसेस बनते हैं। तो ये जो रवि का भ्रमण आपके पंचम भाव में होगा वो 15 तारीख के बाद करीबन वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी आपकी जो हार्मनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो, इसके बाद का जो ग्रह है वो है मंगल। मंगल आपके राशि का स्वामी भी है और आपका षष्ठेश भी है। यह मंगल तृतीय भाव में भ्रमण करेगा अपने सर्वोत्तम राशि में या फिर उच्च राशि में। अब ये जो मंगल का भ्रमण है आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा, बहुत ही ज्यादा। मतलब जो भी आपको काम करना है जो कि नहीं हो रहे हैं, और कई दफा हम ऐसा सोचते हैं कि ये काम हमसे होगा या नहीं, और उसी के कारण चलते हुए अगर मन में संदेह हो तो हम वो काम नहीं करते, किसी भी प्रकार का डाउट हो। लेकिन यह जो महीना है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर किसी भी कोई भी काम जिसके संदर्भ में आपके मन में संदेह है वो काम होगा या नहीं, या फिर उसके बारे में कोई भी अगर डाउट्स है, तो वो काम इस महीने में ज़रूर हाथ में लीजिए, वो काम पक्का पूरा होगा ही, उसमें किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएँगे और एक अलग ही तरह का कॉन्फिडेंस का जो बूस्ट होता है वो आप में देखा जाएगा। हालांकि आपके राशि में कॉन्फिडेंस की कोई कमी नहीं होती, लेकिन कई बार आपकी जो राशि है मन ही मन में कोई बात है वो समझ के लेती है और मन से ही कोई डिसीजन ले लेती है, किसी से किसी के साथ शेयर नहीं कर पाती, क्योंकि आदमी आपके मन में वो डाउट होता है कि अगर कोई बात आपके मन में किसी औरों को पता लगे तो आपके मन के जो कच्चे जो बातें हैं वो पता लगेगी। लेकिन इस बात से किसी भी प्रकार का संदेह मन से बिल्कुल भी निकाल दे। कोई भी काम अगर आपको करना है, किस कितना भी बड़ा हो या छोटा, आप इस महीने में हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आपके काम करने का जो तरीका है वो इस महीने में आपको ज़रूर दिखेगा और जो काम करोगे वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। अब अगर आप कोई नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उसके संदर्भ में भी अगर कोई बड़ा आपको डिसीजन लेना है जो कि इम्प्लीमेंट करना है, लेकिन मन ही मन आपके मन में संदेह है, उस प्रकार के जो काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो, वो काफ़ी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध जो ग्रह है, यह बुध ग्रह आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक सात तारीख के बाद ये बुध ग्रह आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक पच्चीस तारीख के बाद ये बुध ग्रह आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो करीबन दिनांक सात तारीख से लेकर चौबीस तारीख तक का जो समय है, इसमें यह बुध ग्रह आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यह बुध ग्रह आपका अष्टमेश भी है और आपका षष्ठेश भी है। तो यहाँ पर दो तीन बातें जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगी। आप जो भी आपके जो भी इनकम होगी उसमें से काफ़ी ज़्यादा भाग आपके घर के जो लोग होंगे उनके लिए आपको खर्चा करना पड़ सकता है, मतलब उनके भी कोई मांगे होंगी उनके लिए आपको खर्चा करना पड़ सकता है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, यह जो आप खर्चा करोगे उसके उसके जो रिजल्ट्स होंगे वो काफ़ी अच्छे रहेंगे, लेकिन खर्चा करना पड़ सकता है और इसके संदर्भ में विचार भी थोड़े आपके मन में आएंगे। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो यह जो बुध का भ्रमण है वह आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन, घर का जो सुख जिसे हम कहते हैं, उसके संदर्भ में बिल्कुल भी नहीं आएंगे। इसके बाद हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। गुरु जो ग्रह है, यह गुरु ग्रह आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है। पंचम दृष्टि से ये आपके अष्टम भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से ये आपके दशम भाव को देख रहा है और नवम दृष्टि से ये आपके व्यय भाव को देख रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें जान लेना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बात, सेहत के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। सेहत के बारे में अगर कोई लक्षण दिखे देते हैं तो उसके संदर्भ में तुरंत काम कीजिए। दूसरी ज्यादा महत्वपूर्ण बात, यह जो गुरु है सप्तम दृष्टि से आपके दशम भाव को देख रहा है, आपके कर्म भाव को देख रहा है। तो ये बात जान लीजिए, जो भी आप काम करोगे उसमें सफलता मिलेगी। खास करके ये आपका जो दशमेश है वो भी आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो करीबन पंद्रह सोलह तारीख के बाद का जो समय है उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसमें काफी आज आपको अच्छे लाभ मिलेंगे, क्योंकि गुरु की दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर हो रही है। इसी वजह से यह जो बातें हैं वो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। अब ये जो गुरु है, ये गुरु आपका पंचमेश भी है।
और उसी प्रकार यह जो गुरु आपका द्वितीयेश भी है। तो इस वजह से फिर से मैं यही कहना चाहूँगा कि आपको आपके घर के जो लोग होंगे उनके लिए थोड़ा बहुत कुछ धन खर्च करना पड़ सकता है, लेकिन उसके जो परिणाम आपको मिलेंगे वो काफ़ी अच्छे मिलेंगे। कुल मिला के देखा जाए तो ये जो गुरु का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह आपके राशि के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि शुक्र आपके राशि का सप्तमेश भी है और आपके राशि का व्ययेश भी है, जो कि आपके पराक्रम भाव में या फिर तृतीय भाव में भ्रमण करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा यो, योग है, क्योंकि आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हार्मनी है, जो अंडरस्टैंडिंग है, वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन आप दोनों में बिल्कुल भी नहीं आएंगे। इसके पहले मतलब करीबन जैसे ये शुक्र आपके द्वितीय भाव था, द्वितीय भाव में था, करीबन फरवरी या फिर जनवरी के महीने में आपने देखा होगा कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी ज़्यादा नहीं जम रही थी, छोटी मोटी बातों के लेकर प्रॉब्लम आ रही थी। लेकिन ये जो मार्च का महीना है इसमें आप दोनों की जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो शुक्र का भ्रमण है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। शुक्र के भ्रमण आपके तृतीय भाव में होने के कारण आपके ट्रैवलिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आपका जो मूड है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि जो ग्रह है, है ये शनि ग्रह आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, स्वयं के राशि में भ्रमण कर रहा है, तो यह भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एस्पेक्ट है। आप देख लेना कि बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कि रुकी हुई थी, आपकी पूरी नहीं हो रही थी। यह जो महीना है, मतलब मार्च का जो महीना है, इसमें उसको गति मिल जाएगी, जिसकी वजह से आपके जो काम है वो काफ़ी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए नजर आएंगे। तो शनि है, किसी भी प्रकार की बाधा आपके कामों में बिल्कुल भी नहीं आएगा। जो भी महत्वपूर्ण काम है, डिसीजन है, किसी को कमिटमेंट करनी है, प्रॉमिसेस करने हैं, कोई नए प्रोजेक्ट आप आपका हाथ में लेने हैं, जीवन के बारे में कोई नया निर्णय है लेना है, जिसकी वजह से जीवन की आपकी जो दिशा है वो तय हो जाएगी। सभी के बारे में ये जो शनि है आपके लिए शुभ फलदायी होगा। और जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो संपूर्ण समय है मार्च 2022 का काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। राहु और केतु के बारे में अगर देखा जाए तो केतु का जो भ्रमण है वो आप ही के राशि में हो रहा है, जो राहु है वो आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है। तो इस महीने के 17 तारीख के बाद करीबन 18 या फिर 1.5 साल के बाद ये जो राहु और केतु का भ्रमण आपके राशि के व्यय भाव में और षष्ठ भाव में होने वाला है। तो पिछले करीबन 1.5 साल में आपने देखा होगा कि बातें आप जैसा चाहते हो उस प्रकार से नहीं हो रही थी। कई दफा आपके घर के जो लोग हैं या फिर घर में भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हुई रहेगी।
उसी प्रकार आपने जो भी निर्णय लिया था वो भी सही नहीं आ रहे, आ रहे थे। और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके संदर्भ में आपके मन में काफ़ी ज़्यादा संदेह था, आप दोनों में अच्छी नहीं बन रही थी। तो वो जो सभी बातें हैं, वो सभी बातें जैसे ही ये राहु आपके सप्तम भाव से आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा तो आपके उनके उनके लिए जो भी मन में जो भी शंकाएँ थी या फिर जो भी संदेह था, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएगी। ये जो राहु आपके सप्तम भाव से आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा, आपके लिए आपके रिलेशनशिप के बारे में, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बारे में काफ़ी अच्छा महत्वपूर्ण रिजल्ट आपको जरूर देगा। इसके संदर्भ में हम स्वतंत्र रूप से एक वीडियो लाएंगे जिसमें राहु का जो भ्रमण आपके राशि के लिए किस प्रकार का होगा उस, उसके बारे में डिटेल में हम बातचीत करेंगे। लेकिन इस महीने के मतलब मार्च 2022 के बारे में अगर देखा जाए तो राहु या फिर केतु के कारण किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपके कुंडली में नहीं आएंगे। तो करीबन ये जो संपूर्ण माह है इसमें आपको जो ग्रहों का जो खेल है या फिर ग्रहों का जो स्थित्यंतर है अलग अलग राशि में या फिर स्थान के माध्यम से भी देखा जाए तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी होगा। आपको पूरी तरह से जो ग्रह जो ग्रह है, जो भी है, मंगल है, शनि है या फिर शुक्र बुध है, ये जो सभी ग्रह आपको पूरी तरह से सपोर्ट देंगे कि आपके मन में जो भी इच्छाएं है, जो भी महत्वाकांक्षा है, जो भी एक्सपेक्टेशन है, वो आप प्रत्यक्ष रूप में ला सकते हैं और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार हम ग्रह योगों के बारे में भी देखेंगे कि ग्रह योगों का जो परिणाम होता है वो 2-3 दिनों के लिए होता है, लेकिन वो होता जरूर है। तो उसके संदर्भ में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले बुध और शनि की युति होने जा रही है 2 तारीख को। यह जो ग्रह योग है इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा करीबन 1, 2 और 3 तारीख को। सबसे महत्वपूर्ण बात, यह जो ग्रह योग है या फिर इस यह जो दिन है इसमें थोड़ा सा अपने खुद पर, खुद की जो आपकी जो सेहत है, स्वास्थ्य है, उसके बारे में ध्यान दीजिए। अगर आप स्वास्थ्य के बारे में किसी अन्य व्याधि से पीड़ित है तो उसके संदर्भ में कुछ लक्षण दिखाई दे सकते हैं, उस लक्षणों पर आपको तुरंत काम करना होगा, ये बात जान लेना। और यह जो कालावधि, ये जो 3 दिन है करीबन 1, 2 और 3 तारीख है, इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। उसी प्रकार रवि और गुरु की युति होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। अब ये जो ग्रह योग है ये आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि जो गुरु है वो आपका पंचमेश है और जो रवि है वो आपका दशमेश भी है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। यह जो ग्रह योग है इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा करीबन 4, 5 और 6 तारीख को, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी, किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको दिखाई नहीं देंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो 3 दिन है आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे।
उसी प्रकार मंगल और शुक्र की युति होने जा रही है आपके तृतीय भाव में। अब यह जो ग्रह योग है, इसका जो प्रभाव है वह देखा जाएगा करीबन पाँच, छः और सात तारीख को, और यह जो इसके जो परिणाम होंगे बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी होंगे। खास करके अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो अंडरस्टैंडिंग है, जो मेल जोल है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, मधुरता भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो इसका जो प्रभाव है, यह जो ग्रह योग का प्रभाव जो कि पाँच, छः और सात तारीख को देखा जाएगा, काफ़ी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार नेपच्यून और रवि की युति होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। अब यहाँ पर दो तीन बातें जान लेना काफी ज्यादा आवश्यक होगा। देखिए, ये जो ग्रह योग है इसका जो प्रभाव है वह देखा जाएगा करीबन बारह, तेरह और चौदह तारीख को। तो इन तीन दिनों में आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना, क्योंकि वो जो निर्णय है वो चूकने की संभावना थोड़ी ज्यादा बनती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो खुद पर संयम रखना या फिर किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड नहीं लेना। उसी प्रकार बुध और गुरु की युति होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। गुरु जो, जैसे मैंने कहा, ये जो गुरु है ये आपका द्वितीयेश भी है और आपका पंचमेश भी है, और जो बुध है ये आपका तृतीयेश है और षष्ठ और लाभेश है। तो ये जो बुध गुरु की युति होने जा रही है इक्कीस तारीख को, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। पैसों के बारे में कुछ अच्छे लाभ या फिर ईजी गेन जिसे हम कहते हैं, जिसे मतलब ऐसे लाभ जिसके बारे में आपने कभी सोचा नहीं था, अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। यह जो ग्रह योग है इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा करीबन बीस, इक्कीस और बाईस तारीख को। उसी प्रकार नेपच्यून और बुध की युति भी होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। अब यहाँ पर दो तीन बातें हैं जान लेना काफी ज्यादा आवश्यक होगा। पहले सबसे महत्वपूर्ण बात, यह जो युति आपके चतुर्थ भाव में होने जा रही है तेईस तारीख को, इसका जो प्रभाव है वह देखा जाएगा करीबन बाईस, तेईस और चौबीस तारीख को। तो इन तीन दिनों के दरमियान दो तीन बातें हैं वह ध्यान में लेना ज्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के आउट ऑफ the way जाके काम करना, या फिर कभी-कभी होता ही यही है कि अगर काम सीधे तरीके से नहीं होता तो हम थोड़ा-सा गलत तरीका उपयोग में लाते हैं। लेकिन यह जो कालावधि मैंने बताई, यह जो दिन मैंने बताए, उसमें इस प्रकार के काम बिल्कुल भी नहीं करना। अगर करते हो तो फंसने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। तो इन दिन, दिनों में इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो यह जो आ, मार्च का महीना आपके राशि के लिए, आपके जो भी सपने हैं, आपके जो भी मन में इच्छाएँ हैं, जो भी महत्वाकांक्षाएँ हैं, वो पूरे करने के लिए काफ़ी अच्छा समय है। और ग्रह योगों का जो साथ है वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएंगे। जो भी आपका करेजियस नेचर है वो सामने लाइए, जो भी आपके सपने हैं वो पूरे करने के लिए आप शुरुआत कीजिए, उसके संदर्भ में कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको ज़रूर दिखेंगे। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस्या है वो दो मार्च को है और जो पूर्णिमा है वो करीबन अठारह मार्च को है। अमावस्या और पूर्णिमा के बारे में अगर देखा जाए तो इन दो दिनों में चंद्रमा और चंद्रमा और सूर्य का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इस वजह से हमारी जो भावनाएं होती है वो काफ़ी ज़्यादा तीव्रतम होती है। इसी वजह से इन दो दिनों में मतलब अमावस और पूर्णिमा के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर वो लेते हो ऐसे डिसीजन, ऐसे कमिटमेंट, प्रोमिसेस जिसकी वजह से आपके जीवन की पूरी दिशा बदल सकती है, रिस्क वगैरह का जो मामला जो हम कहते हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि खास करके आपके राशि के बारे में अगर देखा जाए तो आप किसी के साथ ज़्यादा ज़्यादा डिस्कस नहीं करते। आपके मन के जो विचार है, मन के जो निर्णय है, डिसीजन है, वो आपको आप किसी के साथ डिस्कस नहीं करते। उसी के कारण कभी कभी वो गलत काम भी हो जाता है। इसी वजह से अमावस और पूर्णिमा के दिन किसी भी प्रकार के डिसीजन या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों, ये था वृश्चिक राशि का मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।